बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome back to my channel all about maths with Sehar. आज की video class 7 के लिए है, chapter 11 है simple equation and exercise 11a हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर इसका 8 स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आपको इसके रिमेनिंग क्वेश्चन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी प्लेलिस्ट का लिंक ऐड कर दिया हुआ है, आप सिंपल जाके सारे क्वेश्चन देख सकते हैं। तो क्वेश्चन 8 स्टार्ट करते हैं। सिंपल यहाँ पे ना कुछ अलजेब्रिक एक्सप्रेशन है, सिंपल एक लीनियर एक्सप्रेशन है। लीनियर कहते हैं जिसमें ना पावर 1 हो या एक ही वेरिएबल कंटेन कर रहा हो। तो यहाँ पे एक ही वेरिएबल कंटेन कर रहा है और उसकी पावर भी क्या है 1, तो उसको हम ना लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। बेसिकली यहाँ पे हमारे पास ना फ्रैक्शनल फॉर्म है, तो इसको कैसे हैंडल करते हैं, तो सबसे पहले क्वेश्चन को एज अ सोल्यूशन लिख लेते हैं। अब सिंपल इसको दो मेथड से कर सकते हैं। अगर आपने ये देखना है ना कि फर्स्ट एंड सेकंड मेथड कौन सा है और कौन सा आसान है, तो सिंपल आप जो है वो क्वेश्चन 7 को देख लें। क्वेश्चन 7 आप जब देखेंगे उसमें मैंने दो मेथड करवाए हैं, वो भी सेम इसी तरीके से है, ठीक है। तो हम इसको भी जो है ना वो एक मैं मेथड चूज़ कर लेती हूँ जो कि ज़्यादा बेटर है, वही मैं यहाँ पे करवाऊँगी। अगर आप दूसरा मेथड भी देखना चाह रहे हैं, थोड़ा सा कंसेप्ट लेना चाह रहे हैं, तो जो है ना आप मेरे क्वेश्चन 7 को देखें। 7 की video जो है ना वो आपको आई बटन पे क्लिक करने से मिल जाएगी। अगर आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं ना तो किसी भी किस्म का आपको पास क्वेश्चन आता है, अगर आपको उसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं तो वैल्यूज जैसी भी हों, वेरिएबल जैसे भी हों, आप उसको सॉल्व करने के काबिल हो जाते हैं, ठीक है। तो आपने ना बेसिक जो है ना यही करना है कि कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं। आप इस तरह के जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप एक ही मेथड यूज़ करते हुए उन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या करना है, सिंपल आपको डिनोमिनेटर में नज़र आ रहा है, सारे डिनोमिनेटर चेक करने हैं। यहाँ पे कितनी टर्म्स हैं, basically 1 2 3 and 4। Plus minus जो होते हैं ना वो टर्म्स को सेपरेट करते हैं और कंबाइन भी करते हैं। तो यहाँ पे कंबाइन हुई हुई हैं, तो कितनी टर्म्स हैं, 4 टर्म्स हैं। आपने सब टर्म्स के नीचे जो है ना वो वैल्यूज़ को देखना है। यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 3 है, तो आपने क्या करना है, 2 और 3 का ना एलसीएम यानी कि उसके कॉमन मल्टीपल फाइंड कर लेने हैं। 2 और 3, 2 1 ज़ा 2, 3 एज it is, 3 1 ज़ा 3, और ये 2 और 3 जो है ना ये हमारे पास क्या आ गए, इसके दो मल्टीपल। तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास 2 3 ज़ा 6 आ गया। 6 ऐसा नंबर है जो 2 पे भी आता है और 3 पे भी आता है, तो कॉमन मल्टीपल जो है ना हमारा 6 हुआ। अब आपने क्या करना है, ये जो हमने कॉमन मल्टीपल निकाला है इसको आप हर टर्म के साथ ना मल्टीप्लाई कर दोगे। सिंपल मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे ब्रैकेट का यूज़ करने लगी हूँ। 6 मल्टीप्लाई का आप ना साइन अप्लाई कर सकते हो, लेकिन जो बेस्ट है वो ब्रैकेट है, क्योंकि ना कुछ बच्चे क्या करते हैं जब मल्टीप्लाई का साइन अप्लाई कर देते हैं, ब्रैकेट ही ना लगाते, तो वो प्लस और प्लस और मल्टीप्लिकेशन में ना कंफ्यूज हो जाता है कि पहले क्या करना है। पहले वो कभी कभार जब वो प्लस कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, बाद में मल्टीप्लिकेशन करते हैं, जो कि कर लेता है। तो आपने सिंपल क्या करना है, ब्रैकेट लगाते जाना है हर टर्म्स के साथ। साइन के फ़ौरन बाद आपने लिखना है 6 जिससे हमने मल्टीप्लाई करना है, और जो पहले से टर्म है उसको ब्रैकेट में क्लोज कर देना है। 8 ब्रैकेट में, अच्छा यहाँ पे 6 और ब्रैकेट के अंदर 8, क्योंकि हमने ये कॉन्सेप्ट रखा है ना कि जिसको मल्टीप्लाई करना है ना उसको ब्रैकेट में कन्वर्ट करना है जो पहले से है।
माइनस सिक्स और ब्रैकेट में हमने कन्वर्ट करना है जिसको मल्टीप्लाई करना है। टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। यहाँ पे कोई डिनोमिनेटर नहीं था तो ये एज इट इज़ रहेगा, ये भी as it is. Three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब सारी वैल्यूज़ यहाँ लिख लेते हैं। Three into x minus six into six. आप चाहें ना आप डायरेक्टली इनको, अ, जो है ना मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। टू इंटू टू एक्स और वन को इग्नोर कर रही हूँ मैं। अब हम इन्हें मल्टीप्लाई कर लेते हैं। सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट माइनस टू टू ज़ा फोर और एक्स एज इट इज़, ठीक है। तो इतना हमने काम कर लिया। अब आपने वेरिएबल्स को और कांस्टेंट को सेपरेट सेपरेट कर देना है। वेरिएबल को एक तरफ कर देना है और कांस्टेंट को एक तरफ कर देना है। अब वेरिएबल बेसिकली कौन से होते हैं? जो अल्फ़ाबेटिकली फॉर्म में होते हैं। हमें नज़र आ रहा है एक्स और एक्स, ठीक है, ये क्या है, दोनों वेरिएबल हैं, लेकिन ये दोनों अलग-अलग जगह पे हैं। तो हम क्या करेंगे, इनको एक साइड पे कर देंगे और जो कांस्टेंट है जिनके साथ वेरिएबल यानी कि एक्स नज़र नहीं आ रहा उनको एक साइड पे कर देंगे। अब आपने डिसाइड कर लेना सबसे पहले कि हमने वेरिएबल इस साइड पे करना है या इस साइड पे करना है। तो ज़्यादा ना बेटर वे यही होता है कि हम इसको इस साइड पे रखें, ठीक है, जो लेफ्ट हैंड साइड होता है ना, ताकि सोल्यूशन हमारे पास ईजी वे में आ जाए। तो मैंने क्या करना है, देखना है कि इस साइड पे पहले से वेरिएबल कौन सा मौजूद है। तो पहले से हमारे पास है थ्री एक्स, थ्री एक्स को ना एज इट इज़ लिख देंगे जो कि पहले से एग्जिस्ट कर रहा है। अब मैंने थोड़ी सी स्पेस छोड़ी है, इक्वल का साइन अप्लाई करूँगी। अब इस साइड पे ऑब्वियसली इस साइड पे हमने वेरिएबल, अ, लिखा है, वेरिएबल लिखना है तो दूसरी साइड पे तो कांस्टेंट लिखेंगे ना। तो अब आपने ये ऑब्जर्व करना है कि इस साइड पे यानी कि जो राइट हैंड साइड है उसके उसमें जो है वो कांस्टेंट पहले से कौन सा मौजूद है, 48, तो वो भी मैं लिख दूंगी। जो पहले से चीज़ें मौजूद थी ना मैंने उनको एज इट इज़ रहने दिया। अब बात करते हैं इन दोनों की। ये जो है वो कांस्टेंट इस साइड पे आना चाहिए, ये वेरिएबल इस साइड पे आना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, हम इनको क्या करेंगे, इनको ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ट्रांसफ़र कैसे करते हैं, ये चीज़ आपने याद रखनी है जो कि बेसिक है कि जब भी हम इक्वालिटी की एक साइड से दूसरी साइड पे कोई भी चीज़ ट्रांसफ़र करते हैं तो आपने उसके साइन को चेंज कर देना होता है। लाइक यहाँ पे माइनस है तो ये फोर एक्स इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, प्लस। इसी तरीके से ये थ्री थर्टी सिक्स जो है ना इस साइड पे ये कांस्टेंट है, कांस्टेंट हमें इस साइड पे लेके जाने हैं ना, तो कांस्टेंट माइनस हो रहा है, इस साइड पे आके क्या हो जाएगा, प्लस। अब आप सोच रहे होगे कि इनके साइन क्यों नहीं चेंज हुए। इनके साइंस इसलिए नहीं चेंज हुए क्योंकि ये पहले से ही एग्जिस्ट कर रहे थे, ये ट्रांसफ़र ही नहीं हुए। तो सिंपल हमने इनको यहाँ पे लिख दिया। अब ऐड कर लेते हैं। जब वेरिएबल हमारे पास सेम होते हैं ना, फ़र्ज़ करें आपके पास ना कुछ ऐसी फॉर्म आ गई है जिसमें ज़्यादा वेरिएबल्स हैं, ठीक है, और आपने ये देखना होता है कि सेम वेरिएबल्स कौन से हैं और उनके कोफिशिएंट को आप ऐड करते हो। तो यहाँ पे बेसिकली हमारे पास है ही दो वेरिएबल्स हैं जो कि बिल्कुल सेम है, अब हम इनके कोफिशिएंट को इजीली ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे कोई साइन नहीं तो प्लस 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 थ्री में फोर ऐड किया सेवन एक्स, जो एक्स है ना उसकी पावर चेंज नहीं होगी या ऐड नहीं होगी क्योंकि वो हम मल्टीप्लिकेशन में करते हैं, ये यहाँ पे सिंपल एडिशन हो रहा है। अब 48 में 36 को ऐड कर देते हैं तो 84 जो है ना वो हमारे पास इनका एडिशन आ गया, कॉन्स्टेंट आ गया। इसको मैं नेक्स्ट पेज पे ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अच्छा जी, अब हमने मल-, इसको क्या करना है, एक्स की वैल्यू चाहिए ना हमें। सोल्यूशन का यही मतलब होता है solve the following simple equation. अगर मैं इसकी स्टेटमेंट देखूँ बुक पे तो लिखी हुई है कि solve the following simple equation. तो सोल्यूशन की जब बात आती है तो हमने एक्स की वैल्यू फाइंड करनी होती है। एक्स की वैल्यू अब कैसे फाइंड करें, अभी भी इसके साथ कुछ ना कुछ ऐड है, कुछ ना कुछ जुड़ा हुआ है, तो क्या है सेवन। अब सेवन और एक्स इनके दरमियान में अगर कोई साइन नहीं ना मौजूद है, यानी कि अगर एक सिंपल वैल्यू, एक नंबर और एक वेरिएबल आपस में लिखे हों तो उनके सेंटर में ना मल्टीप्लिकेशन का साइन एग्जिस्ट कर रहा होता है। तो हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि प्लस चेंज हो जाता है ट्रांसफ़र करने से माइनस में और माइनस चेंज हो जाता है प्लस में। इसी तरीके से ये जो हमारे पास मल्टीप्लिकेशन की वैल्यू होती है ना वो जाके उस साइड पे डिवाइड हो जाती है। तो इसी तरीके से हमने क्या करना है, सेवन को डिवाइड करना है, ट्रांसफ़र करना है। तो बाकी सारी वैल्यूज़ को मैं लिख रही हूँ। सेवन को इग्नोर किया, एक्स इक्वल एटी फोर। अब इसको हम ट्रांसफ़र करते हैं और डिवाइड में लिखेंगे। सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन वन ज़ा सेवन, वन कैरी और फोर्टीन बन गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। तो ये जो ट्वेल्व है, ये जो ट्वेल्व है ये इसका सोल्यूशन है। अगर आप ये जानना चाह रहे हैं ना कि आपका सोल्यूशन बिल्कुल ठीक है कि नहीं, तो सिंपल आपने एक्स की वैल्यू को पुट करना है इस सारी इक्वेशन में जो कि पहले से गिवन है, क्वेश्चन है, ठीक है। उसमें जब आप पुट करते हो दोनों में इक्वालिटी आ जानी चाहिए, ठीक है। लेट करें अगर मैं यहाँ पे ये चेक है, ये आपने खुद से करना है, ये जो है ना वो क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो मैं एक्स की जगह ट्वेल्व पुट कर रही हूँ, बाकी सारा कुछ एज इट इज़ रहने देना है, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं करनी। और एक्स की जगह मैं ट्वेल्व पुट कर रही हूँ, ब्रैकेट मैंने इसलिए लगाई क्योंकि ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, सिक्स माइनस सिक्स इक्वल एट माइनस फोर टू ज़ा एट या टू फोर ज़ा एट, ज़ीरो इक्वल ज़ीरो, यानी कि ये हमारे पास प्रूफ हो गया कि ये हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है।